तो दोस्तों आज 24 मार्च 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए फिर से ISF limited का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। और इस कंपनी के ऊपर खासकर लगभग 50 लोगों ने हमें कमेंट किया है, ठीक है। इसके लिए खासकर हम ये वीडियो फिर से बना रहे हैं। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर आप इस कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों बारीकी से हर एक चीज़ को, तो बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। इस वीडियो में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हो तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट एक नज़र दिखा देता हूँ। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ कंपनी का दिसंबर का फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट पर। ईयर ऑन ईयर अगर कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे तो रेवेन्यू में 36% के आसपास कंपनी को शानदार प्रॉफिट हुआ है। नेट इनकम में दोस्तों इस साल प्रॉफिट में है कंपनी लगभग 45%। अगर अर्निंग पर शेयर देखा जाए तो यहाँ पे और भी शानदार प्रॉफिट है, यहाँ पे लगभग 100% के आसपास कंपनी को इस साल में प्रॉफिट हुआ है। नेट प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा कम हो चुका है इस कंपनी का, साढ़े छः परसेंट के आसपास, ठीक ठाक है, ठीक है। वहीं अगर ऑपरेटिंग इनकम देखेंगे तो लगभग बत्तीस परसेंट के आसपास कंपनी इस साल में शानदार प्रॉफिट में है। तो क्वार्टरली रिजल्ट के मुताबिक कंपनी ठीक ठाक चल रहा है। आने वाले दिनों में इसका शेयर प्राइस और भी बढ़ने की संभावना है। तो दोस्तों आपको कंपनी पे निवेश करने से पहले सबसे पहले आपको कंपनी का फंडामेंटल को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए मैं आपको इस कंपनी का फंडामेंटल को समझाता हूँ बारीकी से हर एक चीज़ को। तो मैं लेके चलता हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्कैनर डॉट इन पे। दोस्तों सबसे पहले इस कंपनी का हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ से पढ़ के बताता हूँ। तो company had on eighty point twenty deal with Citi Bank in a partnership twenty percent, ठीक है, twenty percent is in invested by the company. This partnership was going well until 2008. 2008 तक सिटी बैंक का जो पार्टनरशिप है इस कंपनी के साथ में रहा बहुत ही अच्छी तरह से 20% का। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, the bank decided to call off the funding partnership and this lead to losses for ISF limited in 2020, ठीक है। उसके बाद जो मैनेजमेंट, एक नया मैनेजमेंट आया, new management team was has taken over, ठीक है। तो अभी इस कंपनी को एक नया मैनेजमेंट चला रहा है। तो ये थी इस कंपनी का जो थोड़ा बहुत डिटेल्स। अभी हम इस कंपनी के बारे में जानते हैं बाकी का चीज़ें। इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप 203 करोड़ का है। करंट शेयर प्राइस साढ़े इक्कीस रुपये के आसपास आ चुका है।
अगर आप लोएस्ट देखेंगे इस साल में 95% लो बनाया था इस कंपनी ने इस साल में। अगर हाईएस्ट देखेंगे तो अभी ये कंपनी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, ठीक है, बाईस रुपये के आसपास जा चुका है। कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो दोस्तों दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है। कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो बहुत ही महंगा हो चुका है, 294 नंबर्स पे आ चुका है। तो इस वक्त कंपनी का वैल्यूएशन महंगा हो चुका है, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। कंपनी का वैल्यूएशन, वैल्यूएशन दोस्तों महंगा हो जाता है तो शेयर का प्राइस भी महंगा मानी जाती है। तो शेयर का प्राइस अगर आपको दस रुपये का चीज़ बीस रुपये में मिल रहा है तो आपको तो रिस्क लगेगा ही। इस तरह से चलता है कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो। कंपनी का बुक वैल्यू अगर देखेंगे दोस्तों तो एक रुपया छियालीस पैसे के आसपास। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड भी बहुत ही कम है इस वक्त, 4.13% के आसपास इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड है। एटलीस्ट कम से कम 10-11% के आसपास यहाँ पे इसका नंबर्स जो होना चाहिए था। और रिटर्न ऑन इक्विटी का भी लगभग ढाई परसेंट का इसका नंबर है इस वक्त, ये भी एटलीस्ट 10% के आसपास तो होना ही चाहिए था। कंपनी का फेस वैल्यू यहाँ पे एक रुपये का है। तो थोड़ा सा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके। तो इस कंपनी पे निवेश करने से पहले आपको इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी हैज़ रिड्यूस्ड डेप्ट, उसका जो उधारी पे बिजनेस था उसमें इंप्रूवमेंट लाया है, अच्छी बात है। दूसरी बात यहाँ पे कंपनी is almost debt free, तो कंपनी डेप्ट फ्री है नो डाउट है, लेकिन डेप्ट फ्री होने से कुछ नहीं होता है, आपको बिल्कुल टूट नहीं पड़ना है, सारी जानकारी हासिल कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं stock is trading at fourteen point sorry fourteen point sixty five times इस बुक वैल्यू, बुक वैल्यू का नंबर्स बढ़ चुका है, आपको ध्यान रखना है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता, मैं आपको बता चुका हूँ। और दूसरा, the company has delivered a poor sales growth of 9.53% over past five year. बीते पाँच सालों में लगभग 10% के आसपास कंपनी का सेल्स ग्रोथ है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान रखना है, इस कंपनी का आप देख सकते हो promoters holding is low, promoters holding बहुत ही कम है, एक परसेंट का भी, एक परसेंट से भी कम है, 0.90% का इस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग है। तो ये बहुत बड़ा मैटर रखता है। प्रोमोटर्स की वजह से कभी कई कई बार रिटेल इन्वेस्टर के बड़े बड़े इन्वेस्टर भी इन्वेस्ट करने से डरता है जिस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग बहुत ही कम होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखना है, आप देख सकते हैं यहाँ पे बीते तीन सालों के मुकाबले पे इस कंपनी ने इक्विटी पे सिर्फ एक परसेंट का रिटर्न दिया है, यहाँ पे देख, देख सकते हैं। और यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है देखिए, promoters holding has decreased over last three year. बीते तीन सालों में इस कंपनी ने अपने प्रोमोटर्स का सारा होल्डिंग सेल कर दिया, सिर्फ पॉइंट नाइन्टी परसेंट बचा है इस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आपको कंपनी पे निवेश करने से पहले ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो अभी मैं आपको लेकर चलूँगा कंपनी के शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे, जानेंगे सारा होल्डिंग्स किसने बाय कर लिया है। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ कंपनी के शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल होल्डिंग्स यहाँ पे 2019 तक का दिखा रहा है, यहाँ पे 44 लगभग 45% के आसपास प्रोमोटर्स का होल्डिंग हुआ करता था और यहाँ पे 55% से ज़्यादा पब्लिक का होल्डिंग हुआ करता था। लेकिन एक ही झटके में पिछले तीन चार साल में इतना होल्डिंग्स घटाया कि इस वक्त कंपनी के पास सिर्फ पॉइंट 90% होल्डिंग्स बचा, मतलब एक परसेंट से भी कम होल्डिंग बचा। यहाँ पे पब्लिक का 99.2% होल्डिंग हो चुका है। यहाँ पे कोई फॉरेन इन्वेस्टर का निवेश नहीं है, कोई डोमेस्टिक इन्वेस्टर का निवेश नहीं है, कोई नहीं है। तो कुल मिला के अगर मैं आपको कहूँ तो यहाँ पे सिर्फ पब्लिक का ही पूरा का पूरा होल्डिंग्स है, तो पूरा रिस्की फंडामेंटल है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। पेनी स्टॉक्स दोस्तों वैसा ही रिस्की होता है, पूरी तरह से आपको मालामाल भी कर सकता है और आपको बर्बाद भी कर सकता है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिए और पेनी स्टॉक्स में इस वक्त खासकर इस स्टॉक में कम से कम निवेश कीजिए हो सके तो, क्योंकि दोस्तों कंपनी का वैल्यूएशन बहुत ही महंगा हो चुका है, कभी भी करेक्शन के लिए नीचे आ सकता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। तो अभी दोस्तों हम इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। मैं आपको लेके आ चुका हूँ कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। आज के दिन देख सकते हैं ये कंपनी आपको पाँच परसेंट का शानदार अपर सर्किट दिया है। अगर आप वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो एवरी डे फाइव परसेंट का अपर सर्किट दे रहा है इस वक्त ये कंपनी। आप चार्ट पैटर्न देख सकते हैं एवरी डे फाइव परसेंट, इस हफ्ते में इक्कीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे चुका है। एक हफ्ता पहले इसका शेयर प्राइस सत्रह रुपया हुआ करता था, आज इसका शेयर प्राइस लगभग बाईस रुपये के आसपास जा चुका है। तो बहुत ही शानदार तेज़ी से रिटर्न दिया है। एक महीने का अगर चार्ट पैटर्न देखें दोस्तों तो 86% का शानदार रिटर्न है यहाँ पे। एक महीना पहले इसका शेयर प्राइस देख सकते हैं आप ग्यारह रुपये का था, साढ़े ग्यारह रुपये का शेयर यहाँ पे डबल से भी लगभग लगभग डबल हो चुका है। साढ़े ग्यारह का शेयर यहाँ पे सीधा बाईस हो चुका है। तो कितना तेज़ी से रिटर्न दिया है। चार्ट पैटर्न लगातार अपर सर्किट की ओर इशारा कर रहे हैं। वैल्यूएशन महंगा हो चुका है, ध्यान रखना है आपको। मैक्स सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न के मुताबिक यहाँ पे छः सौ उनतीस परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। और ये कंपनी एक ब्रेकआउट दिया था जनवरी के शुरुआत में, शुरुआती जनवरी पे ये ब्रेकआउट दिया था। जनवरी के बाद जनवरी, फरवरी, मार्च, तीन महीने के अंदर यहाँ पे पाँच रुपये का शेयर बीस रुपया हो चुका है। तो मतलब ऑलमोस्ट चार गुना ज़्यादा हो चुका है। मैक्स वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखा जाए तो एक साल में दो हज़ार सत्रह परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। यहाँ पे प्रॉफिट बना के निकल जाने का पूरा सही मौका आ चुका है। आप करोड़पति बनने के चक्कर में रहेंगे तो यहाँ पे ये आपको रोडपति भी बना सकता है, ठीक है। तो इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करने से पहले आप अपनी फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा ज़रूर करें। शेयर का प्राइस महंगा हो चुका है, वैल्यूएशन महंगा हो चुका है, वैल्यूएशन बहुत हाई हो चुका है। ये चीज़ें आप ध्यान रखें दोस्तों। एक साल पहले अगर इसका शेयर प्राइस देखेंगे तो एक रुपये का था, एक रुपये का शेयर यहाँ पे इक्कीस रुपये हो चुका है, लगभग बीस गुना ज़्यादा कर चुका है। मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न के मुताबिक मैं आपको मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ एक बार। तो मैक्स फाइव ईयर के चार्ट पैटर्न के मुताबिक चार हज़ार एक सौ अस्सी परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। बीते पाँच सालों से लगातार ये कंपनी कंसोलिडेटेड जोन पे बिजनेस कर रहा है। दो हज़ार सत्रह से लेके पचास पैसे का शेयर दो हज़ार सत्रह तक पचास पैसे से ऊपर गया ही नहीं कभी। दो हज़ार सत्रह से लेके अठारह, उन्नीस, बीस तक, बीस तक तो और भी गिरा था ये कंपनी, बीस इक्कीस पैसे पे आ चुका था। दो हज़ार बीस के अगस्त तक ये कंपनी थोड़ा सा एक लगभग इसमें ट्रेडिंग होना शुरू हो चुका था 2020 के बाद। उसके बाद दोस्तों इस कंपनी के चार्ट पैटर्न में इतनी तेज़ी से हलचल हुई कि यहाँ पे बीस पैसे का शेयर यहाँ पे बीस रुपये से भी ज़्यादा हो चुका है। तो कितना तेज़ी से रिटर्न दिया है, यहाँ पे कितना तेज़ी से इन्वेस्टर्स को मुनाफा दिया है, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हो। कल को अगर दोस्तों इसका शेयर प्राइस नीचे आ जाए तो आपका सोचने का नज़रिया अलग होगा, आप किसी कंपनी को गाली नहीं दे सकते, ठीक है, स्टॉक मार्केट को आप गाली नहीं दे सकते हैं। इस वक्त इस कंपनी का वैल्यूएशन महंगा हो चुका है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ। मैक्स टू मैक्स एक नज़र चार्ट पैटर्न देख लेते हैं। Max to max chart pattern देखेंगे तो यहाँ पे छः हज़ार आठ सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। छः हज़ार आठ सौ परसेंट का अगर रिटर्न देता है कंपनी तो कंपनी इज़ नॉट बैड, ठीक है। दो हज़ार पाँच का कंपनी है, ज़्यादा पुराना भी नहीं है। दो हज़ार पाँच का कंपनी आपको इतना बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया है। यहाँ पे कई निवेशक को करोड़पति बना चुका है। और यहाँ पे फिर से आपको बताता हूँ, यहाँ पे दोस्तों बाइंग करने का बिल्कुल भी मौका नहीं है, यहाँ पे सेल करके प्रॉफिट बना के निकल जाने का मौका है। मैक्स सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न अगर देखें तो यहाँ पे एक स्विंग ट्रेड का मौका बन चुका है। स्विंग ट्रेड की अगर आपको जानकारी है तो ही आप निवेश कीजिए, नहीं तो आप पहले स्विंग स्विंग ट्रेड के बारे में जानकारी हासिल कर लीजिए। स्विंग ट्रेड में ये रिस्क भी होता है कि बहुत बार आप स्टॉक्स बाय तो कर लेते हैं, लेकिन जब लोअर सर्किट में आना शुरू हो जाता है तो फिर यहाँ पे आप एग्जिट नहीं हो सकते हैं। तो महंगे वैल्यूएशन में बाय करने के कारण आपका नुकसान भी हो सकता है। तो इसलिए आप पूरी जानकारी हासिल करके ही कंपनी पे निवेश करें। वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं दोस्तों। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। वीडियो को वाइंड अप करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। आप किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले आप अपनी फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।